हम हमारा जो काम बाकी रह गया है दीपा मांझी जी वो पूरा कराने में सक्षम है। हम लोग आठ महीने इनको और मौका दे रहे हैं, वो तमाम कार्यों को पूरा करके फिर पच्चीस के चुनाव में। अरे भाई, इतना ex I P S, ex I S, ex राजदूत, तो ये दलित, तो वो फल फलाना, वो ढिमकाना, ये मुसलमान, वो मुसलमान, आपको यही मिलता है। दसवां पास मुसलमान मिला तो था समय। कभी आए थे इमामगंज क्या? उप मुख्यमंत्री रहते हुए कभी आए थे इमामगंज की जनता का सुध लेने? कभी पता किए हैं कि क्या यहाँ की स्थिति है? इमामगंज के पांच नेता का नाम Tejashwi यादव बता सकते हैं? एक कैंडिडेट को भी अच्छे से नहीं जो अभी कैंडिडेट बने हैं उनको भी वो अच्छे से पहचानते नहीं। और माननीय मुख्यमंत्री nitishkumar जी के आने के बाद इस क्षेत्र में जिस तरह से विकास कार्य हुए, ये क्षेत्र तो कहिए कि एक तरह से जंगल राज का सबसे खतरनाक इलाका था।
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं अखंड ज्योति। देखिए, Bihar की चार सीटों पर चुनाव होने हैं, जिसमें सबसे हॉट सीट इमामगंज बना हुआ है और ऐसे में इमामगंज में हम इस वक्त हैं और देखिए हम बातचीत करेंगे, चूंकि इमामगंज जो सीट है वह Jitan Ram Manjhi का गढ़ कहा जाता है और ऐसे में एनडीए इस गढ़ को बचा पाने में सफल होगी या नहीं, चूंकि Tejashwi यादव और जनसुराज के प्रमुख लगातार बड़ी-बड़ी बातें कह रहे हैं और एक के बाद एक लगातार गोले छोड़े जा रहे हैं एनडीए के ऊपर। किस तरीके से देखते हैं श्याम सुंदर जी आप?
कहीं कोई लड़ाई नहीं है, दूर दूर तक कोई रेस में भी नहीं है।
हम्म।
दीपा मांझी जी जिस तरह से क्षेत्र में आई और वो जिस तरह से घूम रही हैं, लोगों का जो विश्वास उनको मिल रहा है, और Jitan Ram Manjhi जी का एक अपना ऑरा है इस क्षेत्र में, पूरे मगध में, केवल यही नहीं पूरे मगध में लोग जानते हैं कि वो विकास करने वाले लोगों में से हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अभी वो भारत सरकार के एक कह लीजिए कि बहुत ही जनता से जुड़ा हुआ मंत्रालय है, एमएसएमई मंत्रालय के द्वारा जो लोगों को रोजगार सृजन की बात होती है, Bihar में रोजगार की जो कमी है, तो उस सब पर लोगों का वो एक भरोसा है कि दीपा मांझी जी विधायक होंगी तो वो उनके, चूँकि संतोष मांझी जी Bihar सरकार में मंत्री हैं और ऐसे मंत्री में मंत्रालय में हैं जो आम किसानों से जुड़ा हुआ है, लोगों से जुड़ा हुआ है, चाहे लघु सिंचाई के माध्यम से हो, तो लोगों की जो यहाँ छोटी-छोटी जो समस्याएं हैं, कृषि में जो समस्याएं हैं, उन तमाम चीज़ों को दूर करने में सक्षम है, ये लोगों को भरोसा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं कुछ काम जो बाकी रह गया वो तमाम काम पाइपलाइन में है, तो लोग देख भी रहे हैं।
हम्म।
और माननीय मुख्यमंत्री nitishkumar जी के आने के बाद इस क्षेत्र में जिस तरह से विकास कार्य हुए, ये क्षेत्र तो कहिए कि एक तरह से जंगल राज का सबसे खतरनाक इलाका था।
हम्म।
जिस तरह से अब Tejashwi प्रसाद के पिताजी और माताजी को इस क्षेत्र से खास तौर पे गुस्सा भी था, क्योंकि उनको कभी इस क्षेत्र ने चुनाव जिताया नहीं।
हम्म।
वो भले लगातार जो अपनी Bihar में सरकार चलाते रहे हों, लेकिन इमामगंज की जनता ने हमेशा एनडीए को वोट दिया और एनडीए को ही जिताया है। तो वो विश्वास अनवरत कायम रहेगा। लोगों का भरोसा है, जो विकास कार्य हुए हैं उस पर जो शांति सद्भाव हुआ है। यहाँ के लोग डरे रहते थे, लोग घरों से निकलते नहीं थे, यहाँ की बच्चियों को क्या बच्चों को पढ़ने की इजाज़त नहीं थी, किसकी मौत कब आ जाए किसी को पता नहीं था, लोग सुबह में निकलें शाम को आएंगे कि मालूम नहीं था, दुकानदार चार बजे के पाँच बजे के बाद दुकान खोल नहीं पाते थे, किसके यहाँ कब कौन सा पर्चा आ जाएगा, किसको कौन सी लेवी देनी पड़ेगी, यहाँ क्या स्थिति थी, क्या भयानक स्थिति थी, वो आप घूमेंगे अभी तो और घूमे होंगे तो आपको पता भी होगा।
हम्म
यहाँ सारे वरिष्ठ नेता इस क्षेत्र के बैठे हुए हैं, ये आपको बताएंगे। तो उन तमाम जो चीज़ों से लोग बाहर आए हैं, जो एक खुशनुमा ज़िंदगी जी रहे हैं, जो आप आज हम लोग सात बजे बैठ करके यहाँ आपसे बात कर रहे हैं, आप सड़कों पर देख रहे हो किस तरह से दुकानें अभी भी सजी हुई हैं, ऐसा नहीं लगेगा कि आप कहीं सुदूर इलाके में आए हुए हैं।
हम्म।
तो ये तमाम चीज़ें हैं और लोग देख रहे हैं कि केंद्र की सरकार है, राज्य की सरकार है, यहाँ Jitan Ram Manjhi जी हैं, संतोष मांझी जी हैं, और इस सब पर जो दीपा मांझी जी यहाँ विधायक के रूप में रह करके काम करेंगी तो विकास की एक आबो हवा जो है और लोगों का विश्वास है उसमें और तेजी आएगी।
Tejashwi यादव तो कह रहे हैं कि जनता की सरकार होगी, युवाओं को नौकरी मिलेगी, तमाम तरह तरह की बातें कही जा रही है Tejashwi यादव की तरफ।
अरे भाई, जब बाढ़ आएगा तो आप रहिएगा विदेश में, जब सदन चलेगा तो आप रहिएगा दूसरे जगह पे, सदन में रहेंगे नहीं, ज़मीन पर रहेंगे नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो लोग चार लोग उनको लिख करके दे देते हैं, वही वो भाषण दे देने से, ट्विटर पे लिख देने से अगर सरकार बन जाती और चल जाती तो फिर क्या दिक्कत था। आप तो नेता प्रतिपक्ष के लायक नहीं हैं, आपको कौन सत्ता में ला रहा है? मिला तो था समय, कभी आए थे इमामगंज क्या? उप मुख्यमंत्री रहते हुए कभी आए थे इमामगंज की जनता का सुध लेने? कभी पता किए हैं कि क्या यहाँ की स्थिति है? इमामगंज के पांच नेता का नाम Tejashwi यादव बता सकते हैं? एक कैंडिडेट को भी अच्छे से नहीं जो अभी कैंडिडेट बने हैं उनको भी वो अच्छे से पहचानते नहीं होंगे, क्या बात करेंगे वो? तो कमरे में बंद रह करके और वहीं से वो पूरा Bihar चलाना चाहते हैं, वैसे थोड़े चलता है Bihar. इस ज़मीन पर कम से कम बीस बार nitishkumar जी आए हुए हैं।
हम्म।
इस ज़मीन पर एनडीए के लोगों का कौन सा नेता है जिनके पास लोगों की पहुंच नहीं है, सिवाय Tejashwi प्रसाद यादव जी के। उन पर ज़्यादा नहीं बोलना है क्योंकि बोलने लायक भी नहीं है। अब तो छुपे छुपे से गुमसुम कहीं उदास बैठे हैं, अब पता नहीं परिवार में कोई संकट है, कोई उनकी कुर्सी खींच रहा है, क्या हो रहा है हम लोगों को नहीं पता है।
अच्छा, Tejashwi यादव Prashant Kishor लगातार हमला कर रहे हैं और कह रहे हैं कि परिवारवाद वालों को नहीं जिताना है, एक अच्छे उम्मीदवार को जिताइए जो जाके नेतृत्व कर सके।
देखिए, Prashant Kishor जी वीडियो गेम अच्छा खेलते होंगे हमको लगता है।
हम्म।
वीडियो गेम में क्या होता है कि आप नकली सैनिक, नकली सेना, नकली गोली, नकली बंदूक ले खूब धूम धड़ाका अपना ऐसे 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 करते करते लोग खूब उस पर अपना खुश होते हैं, नंबर बढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन जब सरहद पे उतर उतरता है ना आदमी, तब वहाँ का टेम्परेचर पता चलता है, सामने जो योद्धा है वो पता चलता है।
हाँ। मतलब हवा में फायरिंग कर रहे हैं।
तो और क्या है उनके पास?
हाँ।
आप बताइए ना कि दो साल की यात्रा में जवाब नहीं है उनके पास कि आखिर कोई पढ़ा लिखा उम्मीदवार उनको क्यों नहीं मिला।
हाँ।
कैंडिडेट आखिर वही क्यों मिल रहा है जो नौवां पास है, दसवां पास है, तेज प्रताप पास है, इतने न है जी। इंटर से आगे कोई है नहीं। इंटर जो किए हुए आदमी है उसको डॉक्टर, शिशु रोग विशेषज्ञ क्या क्या बता के वो अपना गुफा खड़ा कर रहे थे। जब चुनावी हलफनामा में उनको सच्चाई पता चली तो जमीन सूंघ गया। एक कैंडिडेट उतारे तरारी में तो रिटायर कर्नल जी उनको ठग ठुक के लाए।
हाँ।
अब जब कैंडिडेट की घोषणा हो गई, कागज पत्र तैयार होने लगा तो मालूम हुआ कि वोटरे नहीं है। नोएडा का वोटर Bihar में चुनाव लड़ेगा, दसवां पास Bihar में चुनाव लड़ेगा। अरे भाई, इतना ex I P S, ex I S, ex राजदूत, तो ये दलित, तो वो फल फलाना, वो ढिमकाना, ये मुसलमान, वो मुसलमान, आपको यही मिलता है दसवां पास मुसलमान। मतलब मुसलमान को भी आप बता रहे हैं कि तुम्हारे पास कोई दूसरा चेहरा नहीं है। हर जात से उम्मीदवार देने से आप अच्छा था, आप उसी चीज़ में फंस गए। हम जात पर नपात पर ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, और आज क्या कर रहे हैं। तो Prashant Kishor जी को रहने दीजिए, Bihar उनको खूब समझता है और ये Bihar है, ये अच्छे अच्छे लोगों को विदा कर देता है।
हाँ। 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 हाँ।
आए हैं, पैसा है उनके पास, अकूत पैसा है, कहाँ से पैसा आया आपको भी पता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो ब्लैक मनी को वाइट मनी करने का एक तमाशा जो कर रहे हैं तो कर लें, उसमें अब हम आप ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, चुनाव आयोग को करना होगा वो करेगी, शासन प्रशासन वो देखेगा। लेकिन इन तमाशाओं से, वीडियो गेम खेल लेने से सरहद नहीं जीता जाता है। Prashant Kishor जी थोड़ा आइए, यहाँ का बच्चा बच्चा जो है ना चाणक्य का जिन लेकर के पैदा होता है। आप जितना अच्छा बोलते हैं उससे ज़्यादा अच्छा यहाँ प्रखंड में काम करने वाले लोग बोलते हैं। जितने आंकड़े आप गिनाते हैं उतने आंकड़े सबके पास हैं। सरजमी पे आप कितना उतार पाइएगा ये लोगों ने देख लिया। कोई आपका जो बयान था वो कहीं से भी जमीन पर उतरता हुआ नहीं दिख रहा, इसलिए ठगा ठुगी कहीं और जाके करिएगा।
चलिए आखिरी सवाल है, बचा पाएंगे यहाँ गढ़ इमामगंज?
Bihar इस गढ़ में बचा पाने की जैसी कोई जद्दोजहद नहीं है।
हाँ।
जनता का भरोसा और विश्वास है।
हाँ।
आप घूम रहे होंगे तो लोगों को, लोगों की बातों को आप सुन रहे हो, कहीं गुस्सा भी आपको दिख रहा होगा, लोगों का कहीं गुस्सा भी होगा, लेकिन लोगों का विश्वास भी इन्हीं के प्रति है, अपेक्षा भी इन्हीं से है।
हाँ। हाँ।
और केंद्र में, Bihar में हर जगह हमारी सरकार है, तो लोग क्यों आठ महीने के लिए इधर उधर करेंगे। लोग यही कह रहे हैं कि हम, हमारा जो काम बाकी रह गया है Deepa Manjhi जी वो पूरा कराने में सक्षम है। हम लोग आठ महीने इनको और मौका दे रहे हैं, वो तमाम कार्यों को पूरा करके फिर पच्चीस के चुनाव में उतरेंगे। कहीं कोई if but का सवाल नहीं है।
तो चलिए, जनता का भरोसा दीपा मांझी के प्रति है, हमारे साथ बातचीत कर रहे थे और ऐसे में देखिए पूरी महफिल एक तरीके से कामकाज चल रहा है, किस तरीके से आगे की रणनीति जो है वह तैयार करनी है, इन बातों को लेकर पूरी तरीके से तैयारी किया जा रहा है। हालांकि इस चीज को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में रखिएगा। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहेंगे, इंडिया टॉप देखते रहे। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं रवि नारायण सिंह, आरपीआईए प्रदेश अध्यक्ष, आप सभी को धनतेरस, दीपावली, छठ महापर्व, भाई दूज एवं चित्रगुप्त पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। आपका भाई, आपका बेटा रवि नारायण सिंह सदैव आपके साथ है और इस महापर्वों के महीने को भगवान आपके लिए बहुत ही आनंदमय बनाए, यही मंगल कामना करता हूं। प्रणाम।